Hello friends, आप सभी का बहुत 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 स्वागत है अन्नपूर्णा किचन में। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। आज हमने बनाए हैं शादी पार्टियों की शान दही भल्ले, जिन्हें दही बड़े भी बोला जाता है। ये इतने सॉफ्ट हैं, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले। आप एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई करें। हाँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरी रेसिपी को लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें फ्रेंड्स में, और चैनल को सब्सक्राइब करें ये लाल बटन दबाकर, और नीचे घंटी का बटन आ जाएगा, उसको क्लिक करें, जिससे कि मेरी नई नई रेसिपी आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। दही भल्ले के लिए हम सामग्री देख लेते हैं, जिन्हें दही बड़े भी बोला जाता है। उसके लिए वाइट वाली दाल चाहिए, वो उड़द की दाल कहलाती है। इसे हमने गला के रखा है पाँच से छः घंटे पहले। देखिए आराम से टूट रही है, ये गल चुकी है। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट भी गला के रख सकते हैं। अब इसको हम पीस लेंगे। पीसने के लिए बिना पानी के पीसेंगे। अगर आपको पानी लगता है तो इसको बिल्कुल फ्रिज के ठंडे पानी का यूज कीजिए, उसको थोड़ा थोड़ा डाल के फिर पीसिए। दही चाहिए, गाढ़ा दही, उसको हम शुगर डाल के सबसे पहले फ्रिज में रख देंगे, जिससे कि वो ठंडा हो जाए। नमक, और ये हमने दही भल्ले के लिए मसाला बनाया है, SpecialMasala, जिसकी रेसिपी मैं अभी बीच में आपको देती जाऊंगी। थोड़ी सी किशमिश अगर आप चाहें तो दही भल्ले के अंदर भरने के लिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये इमली की खट्टी मीठी चटनी है, इसकी रेसिपी भी मैंने डाल रखी है ऊपर, आप आई बटन पे क्लिक करके उसको देख सकते हैं। सबसे पहले हम दही को दही में शक्कर डाल के उसको फ्रिज में रख देंगे, जिससे कि वो ठंडा हो जाएगा जब तक हमारे दही बड़े बनेंगे। जब तक आप इसको जितना मीठा कम ज़्यादा खाते हैं उस हिसाब से शक्कर डाल सकते हैं। हमने इसमें थ्री टीस्पून डाली है और ये आधे कप दही लिया है हमने। सबसे पहले हम दाल को पीस लेंगे। हम बिना पानी के पीसेंगे। अगर पानी लगेगा तो फ्रिज का ठंडा पानी डालना है थोड़ा थोड़ा। और इसका हमें ऐसा बैटर बनाना है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। देखिए दाल हमारी हमने पीस ली है। थोड़े से पानी की ज़रूरत लगी थी जो हमने फ्रिज का ठंडा पानी डाल के पीसी है। ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली है। देखिए ऐसे ही हमें चाहिए, क्योंकि अब हम इसको फेंटेंगे तो ये बिल्कुल हल्की हो जाएगी। अब इसमें एक टीस्पून हम जीरा डालेंगे, जो मैं आपको सामग्री में बताना भूल गई थी। एक टीस्पून जीरा, किशमिश अगर आप डालना चाहें तो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, और नमक।
आधी टीस्पून नमक। अब इसको हम हाथ से कम से कम दस मिनट तक फेंटेंगे, जिससे हमारे दही बड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे। देखिए इसको ऐसे ऐसे हाथ से आप से एक बात का ध्यान रखिए जब भी फेंटें कि इसको एक ही दिशा में फेंटना है, जिससे इसमें हवा अच्छे से भर हो। अगर आप इसको दूसरी तरफ भी फेंटेंगे, दूसरी दिशा की तरफ ऐसे हाथ करके, तो हवा सारी निकल जाएगी। इसको एक ही दिशा में कम से कम दस मिनट फेंटिए, जिससे कि हमारे दही बड़े बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने जैसे बनेंगे। देखिए दाल अच्छे से फिट चुकी है। इसका पता लगाने के लिए आप एक बाउल में थोड़ा सा पानी ले लीजिए और उसमें हम थोड़ी सी दाल डाल के देखेंगे। ये देखिए ये ऊपर तैर रही है, इसका मतलब है कि दाल अच्छे से फिट चुकी है। अगर ये नीचे चली जाए, उसमें पानी में डूब जाए, तो आपको दाल को और फेंटना पड़ेगा। अब कढ़ाई में ऑयल डाल के उसको हम गर्म कर लेंगे और दही बड़े तलेंगे। दही बड़े हमेशा मीडियम फ्लेम पर ही तलें, हाई पे ना करें, नहीं तो वो ऊपर से सिक जाते हैं, अंदर से कच्चे रह जाते हैं। अब हाथ गीले कर लें आप थोड़े से पानी में, एक बाउल में पानी लेके हाथ गीले करके हम दही बड़े तलेंगे। ऐसे सारे दही बड़े कढ़ाई में डाल दें। देखिए हमने सारे दही बड़े डाल दिए हैं। अब इसको बढ़िया गोल्डन कलर आने तक मीडियम फ्लेम पर हम तलेंगे। फ्लेम को तेज ना करें, नहीं तो यह अंदर से कच्चे रह जाएंगे, इसलिए मीडियम फ्लेम पर ही तलें। और इनका साइज आप बड़ा छोटा जैसा आप रखना चाहते हैं अपनी इच्छा के अनुसार रख सकते हैं। देखिए ये अच्छे से सिक चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आप एक झरिए में निकाल लीजिए और एक तरफ थोड़ा पानी गुनगुना कर लीजिए, नमक और हींग डाल के। ये अब हम उसमें पानी में डालेंगे। ये हमने गुनगुना पानी ले लिया है, इसमें थोड़ी सी हींग डालिए, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा नमक। अब इसमें हमने जो फ्राई किए हैं दही बड़े वो डालेंगे। देखिए अब इसको ढक के कम से कम बीस मिनट के लिए रख दीजिए। ये देखिए हमारे दही बड़े सॉफ्ट सॉफ्ट कितने अच्छे बने हैं। इनको ढक के दस से बीस मिनट के लिए रख देंगे। जब तक हमारे दही बड़े गुनगुने पानी में सोक हो रहे हैं, जब तक हम ये SpecialMasala जिसके बिना दही बड़े अधूरे हैं, इसकी रेसिपी आप देख लीजिए। इसके लिए हमने जीरा और अजवाइन को तवे पर अच्छा सेक लिया है। उसको फिर एक चम्मच लाल मिर्च, नमक, काला नमक थोड़ा सा और चाट मसाला डालकर आप मिक्सर में पीस लें, तो आपका स्पेशल दही बड़े मसाला तैयार है।
देखिए और सब तो मैंने डाल दिए हैं पानी में, ये एक बचा के रखा है, इसको मैं आपको काट के दिखाने के लिए कि अंदर से हमारे DahiVada कितने सॉफ्ट हैं। देखिए अंदर से काफ़ी सॉफ्ट और स्पॉन्जी हैं, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाले DahiVada बने हमारे। अब हम इसकी करेंगे प्लेटिंग। अब हम DahiVada की प्लेटिंग करेंगे। उसके लिए आप ये पानी में से DahiVada उठाइए, इसको ज़्यादा निचोना नहीं है, सिर्फ हल्का सा दबाइए। ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं, ऐसे ही सारे। ये देखिए ऐसे आप निकाल लीजिए। अब इसके ऊपर हम डालेंगे दही जो हमने फ्रिज में रख दी थी शक्कर डाल के पहले ही। ये देखिए कितनी अच्छी हो गई है दही, पहले से ही हमने इसको ठंडा होने रख दिया था। अब ये दही डालेंगे हम। ये काफ़ी टेस्टी लगते हैं खाने में और बिल्कुल इतने सॉफ्ट हैं कि मुंह में डालते से ही बिल्कुल घुल जाएंगे, इतने सॉफ्ट बने हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार। अब इस पर डालेंगे हरी चटनी, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ठीक है, नहीं तो ऑप्शनल है ये। अब डालेंगे इमली की चटनी, इसकी रेसिपी ऊपर आई बटन दबाइए आप, आपको मिल जाएगी। ये भी काफ़ी यमी और टेस्टी होती है। अब इसके ऊपर डालेंगे हमारा SpecialMasala जो हमने बनाया है। इस मसाले के बिना दही भल्ले अधूरे हैं। और थोड़ी सी लाल मिर्च अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो मसाले में है वैसे लाल मिर्च। ये देखिए अब इसके ऊपर आप सेब, अनार के दाने कुछ भी और डाल के एंजॉय कर सकते हैं। हमारे DahiVada तैयार हैं खाने के लिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे घंटी का बटन है उसको क्लिक करें, जिससे कि मेरी नई नई रेसिपी आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। Thanks for watching.